बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ बढ़ते जाओ। शिक्षा दर्शन। जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी। यह शिक्षा विभाग Rajasthan सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कार्यक्रम डीडी Rajasthan पर प्रसारित किया जा रहा है, जिसे सभी डीटीएच व केबल नेटवर्क के माध्यम से देखा जा सकता है। नाम है शिक्षा दर्शन। इसके अंतर्गत आप कक्षा एक से बारह तक वीडियो के माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में आपको घर बैठे सप्ताह के प्रथम पाँच दिन सभी विषयों की विषय वस्तु अत्यंत रोचक तरीके से समझाई जाएगी तथा प्रत्येक शनिवार को विभिन्न क्षेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से संबंधित जानकारी के साथ साथ मनोरंजक कहानियों व कठपुतली के खेल का भी आनंद ले सकेंगे। Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Udaipur के तत्वावधान में इस कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक के लिए प्रतिदिन सवा तीन घंटे के लिए शैक्षिक प्रसारण किया जा रहा है, जिसमें कक्षा नौ से दस के लिए साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक तथा कक्षा ग्यारह एवं बारह के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक तथा कक्षा एक से पाँच के लिए तीन से साढ़े तीन बजे तक एवं कक्षा छः से आठ के लिए साढ़े तीन से सवा चार बजे तक शैक्षिक कार्यक्रम प्रसारित होगा।
बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 11 में भूगोल विषय में भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत इकाई से भूगोल की परिभाषा भाग दो व कक्षा 12 में इंग्लिश विषय में डीप वाटर।
बच्चों, हम पढ़ रहे थे कक्षा 11 में भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, जिसका प्रथम अध्याय भूगोल एक विषय के रूप में ज्योग्राफी एज ए सब्जेक्ट या geography as a form of subject, यानी भूगोल को क्या पढ़ा हमने, अब एक विषय के रूप में पढ़ा, जिसको हमने पिछली कक्षाओं में क्या पढ़ा था, सामाजिक विज्ञान के एक भाग के रूप में पढ़ते थे, उसी को अब हम एक स्वतंत्र विषय के रूप में पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि आपने जैसे ही कक्षा 10 से कक्षा 11 में प्रवेश किया तो इसे आप एक स्वतंत्र विषय के रूप में क्या किया, चुनाव किया। कैसे? किसी ने क्या लिया मैथमेटिक्स, किसी ने क्या लिया बायोलॉजी, किसी ने क्या लिया आर्ट्स, आर्ट्स में भी क्या अलग अलग सब्जेक्ट, किसी ने ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स, किसी ने हिस्ट्री, किसी ने हिंदी। तो इस प्रकार से हमने इसको किस प्रकार से ऑप्ट किया, इसे हम एज ए फ्रीडम सब्जेक्ट यानी स्वतंत्र विषय के रूप में सिलेक्शन किया। अब स्वतंत्र विषय के रूप में हमने सिलेक्शन किया तो हम इसको एक विषय के रूप में पढ़ेंगे। जब हम एक इस विषय के रूप में पढ़ेंगे तो इसको एक वृहद और व्यापक रूप से इसका अध्ययन किया जाएगा, और जैसे जैसे आप अगली क्लासों में पढ़ते जाओगे वैसे वैसे इसका विस्तार होता जाएगा। जैसे भूगोल को हमने पिछले पार्ट में देखा कैसे दो भागों में भौतिक भूगोल और मानव भूगोल में विभाजित किया था। पिछले वीडियो में हमने क्या चर्चाएं की थी कि भूगोल क्या है, भूगोल हमें क्यों पढ़ना चाहिए, भूगोल शब्द सबसे पहले किसने दिया, भूगोल का पिता किसे कहते हैं, और भूगोल एक समाकलन विषय के रूप में, फिर भौतिक भूगोल मानव भूगोल में विभाजित किया। भौतिक भूगोल का पिता किसे कहते हैं, मानव भूगोल का पिता किसे कहते हैं। फिर आपने देखा कि जो भूगोल है उसकी अलग-अलग क्या है, शाखाएं हैं, उन शाखाओं का सबका क्या है, अलग-अलग अध्ययन किया जाएगा किसके अंदर, भूगोल के रूप में। इसलिए हम कक्षा 11 में भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत और भारत भौतिक पर्यावरण पढ़ेंगे, और जैसे ही हम अगली कक्षा में जाएंगे तो हम मानव भूगोल पढ़ेंगे और भारत लोग अर्थव्यवस्था पढ़ेंगे। तो इसके पार्ट टू में हम चर्चा करेंगे भौतिक भूगोल एवं प्राकृतिक विज्ञान, भूगोल एवं सामाजिक विज्ञान में किस प्रकार से संबंध है, आपस में कैसे ये इंटरफेस है और इनको हमें आपस में संबंधित किस प्रकार से होना चाहिए। तो प्यारे बच्चों, हो जाइए तैयार अपनी पाठ्य पुस्तक, नोटबुक, पेन और पेंसिल लेके देखते हैं कि इन दोनों में आपस में किस प्रकार से कोरिलेट है। तो चलो चलते हैं भौतिक भूगोल एवं प्राकृतिक विज्ञान। प्यारे बच्चों, आप देखो भौतिक भूगोल एवं प्राकृतिक विज्ञान, आपने हमारे चैप्टर का नाम क्या है, भूगोल एक विषय के रूप में, मगर यहाँ पे क्या आ रहा है आपके, भौतिक भूगोल आ रहा है। यानी कहने का मतलब जो हमारी पुस्तक का नाम है भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, तो क्या आ रहा है, भौतिक भूगोल, अकेला भूगोल नहीं आ रहा है, क्या लगा हुआ है, भौतिक भूगोल। तो भौतिक भूगोल को हमने कई ब्रांचेज में विभाजित किया था, कौन कौन सी में, जैसे जियोमॉर्फोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी, ओशियनोग्राफी और सोहिल ज्योग्राफी या बायोज्योग्राफी में। इसका जो नेचुरल साइंस है, आगे क्या है, प्राकृतिक विज्ञान, नेचुरल साइंस, जो चीज हमें क्या मिल रही है, नेचर से मिल रही है, उन दोनों का आपस में किस प्रकार से संबंध है। जैसे हमने जन्म लिया, हमने पर्वत देखे, पठार देखे, मैदान देखी, नदियां देखी, झीलें देखी, ये क्या है, ये नेचर है, यानी गॉड गिफ्टेड है, प्रकृति देन उपहार है। तो हमने देखा, और इनके साथ क्या जुड़ा हुआ है, विज्ञान शब्द जुड़ा हुआ है। क्या जुड़ा हुआ है, विज्ञान शब्द जुड़ा हुआ। तो आप कहोगे सर विज्ञान में तो हम फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी पढ़ते हैं, मगर ये क्या है, प्राकृतिक विज्ञान है। और भूगोल भी क्या है, एज ए साइंस है, यानी विज्ञान है। यदि आप अगली कक्षाओं में जाओ, जाओगे, जैसे आप ग्रेजुएशन करोगे, पोस्ट ग्रेजुएशन करोगे, तो जैसे ही ग्रेजुएशन करोगे तो उसमें जो भूगोल है आपका, ज्योग्राफी सब्जेक्ट वो आपके साइंस में भी चलता है और आर्ट्स में भी चलता है। आप बीएससी करोगे तो भी आप ज्योग्राफी ले सकते हो, और यदि आप आर्ट्स में बीए करते हो तो भी आप ज्योग्राफी ले सकते हो। यानी दोनों सब्जेक्ट, दोनों फैकल्टी या दोनों स्ट्रीम में क्या मिलेगा आपको? भूगोल मिलेगा। यदि बीए वाला बच्चा क्या करता है, आगे जाके एमए करता है, पीजी करता है, पोस्ट ग्रेजुएशन करता है, तो उसको क्या मिलेगी? एमए की डिग्री मिलेगी। और यदि बीएससी में जिसने सब्जेक्ट रखा है और वो आगे जाके पीजी करता है तो उसे एमएससी में डिग्री मिलेगी। तो प्यारे बच्चों, बड़ी काम की बात है। भूगोल क्या है? एज ए साइंस सब्जेक्ट भी है, यानी विज्ञान विषय भी। और इसमें हम इसमें दोनों की क्या करेंगे? तुलनात्मक अध्ययन करेंगे, आपस में इनके संबंध देखेंगे, इंट्राप्रष्ट करेंगे कि आपस में ये किस प्रकार से कोरिलेट है, किससे? प्राकृतिक विज्ञान से। तो देखते हैं कि भौतिक भूगोल की सभी शाखाएं प्राकृतिक विज्ञान से क्या है? अंतरापृष्ठ है। तो पहले भौतिक भूगोल की सभी शाखाएं देख लेते हैं कौन कौन सी है। आओ बच्चों, ये देखो आप, ये भौतिक भूगोल की शाखाएं कौन कौन सी? भू आकृति विज्ञान, जलवायु विज्ञान, समुद्र विज्ञान और मृदा भूगोल। ये क्या है? भौतिक भूगोल की शाखाएं। इसमें आप जैव भूगोल भी जोड़ सकते हो, पर्यावरण भूगोल भी जोड़ सकते हो। यानी ये मेन मेन ब्रांच है किसकी? फिजिकल ज्योग्राफी की। आगे अपने और इससे विस्तृत विवेचना करेंगे कि इनमें भी किसका अध्ययन किया जाता है, वो अगले अपने पार्ट वीडियो थर्ड में, उसमें पार्ट थर्ड में हम चर्चा करेंगे कि branches of geography and physical branches of physical geography and branches of human geography, यानी भौतिक भूगोल की शाखाएं और मानव भूगोल की शाखाएं कौन कौन सी। अब देखो भू आकृति विज्ञान, यानी भू आकृति विज्ञान का मतलब क्या? यानी हमारे जो धरातल है, हमारा जो क्या है स्थल मंडलीय भाग है, उसके अंदर जो जो भू आकृतियां हैं, जो जो चीजें दिखाई देती है, उनका अध्ययन हम किसमें करेंगे? उसका अध्ययन हम भू आकृति विज्ञान में करेंगे। यानी हमें अध्ययन करना है, पृथ्वी की उत्पत्ति को जानना है, संरचना को जानना है, हमें महाद्वीप और महासागरों के बारे में जानना है, हमें उनकी उत्पत्ति के बारे में जानना है, हमें चट्टानों के बारे में जानना हो या हमें नदी के बारे में जानना हो, पवन के बारे में जानना हो, हमें उनसे बनी हुई स्थलाकृतियों के बारे में जानना हो, हमें अपक्षय के बारे में जानना हो, हमें अपरदन के बारे में जानना हो या हमें अनाच्छादन के बारे में जानना हो, तो उन सभी का किसमें अध्ययन किया जाएगा? भू आकृति विज्ञान में। किसमें? भू आकृति विज्ञान में। अब इसको देखते हैं कि ये प्राकृतिक विज्ञान से किस प्रकार से संबंध है। हमारा जो टाइटल है वो क्या है? भौतिक भूगोल एवं प्रा, प्राकृतिक विज्ञान। तो अब हम ये भी चर्चा कर लेते हैं साथ साथ में कि ये प्राकृतिक विज्ञान से किस प्रकार से संबंध है। तो इसमें ये देखो, भू अगर्भिक विज्ञान, जियोलॉजी।
क्या? भू आकृति विज्ञान, या जिसे बोलते हैं हम जियोलॉजी, और इसको बोलते हैं हम जियोमॉर्फोलॉजी। आप चाहो तो इनको प्यारे बच्चों नोट कर लो, ये डायग्राम आपको पाठ्य पुस्तक में नहीं मिलेगा। आपकी सुविधा के लिए और आपको अच्छी तरह से समझाने के लिए हमने एक छोटा सा क्या किया है, प्रयास किया है, जिससे आपके जो ये इमेज है वो आपके मस्तिष्क में सेट हो जाए और आपको जो चीज़ों की समस्या आ रही है उनका समाधान सवत हो जाए। इसके लिए हमने क्या किया, इस डायग्राम की रचना की। अब देखो ये जियोमॉर्फोलॉजी, जियोलॉजी, जियोलॉजी का मतलब है भूगर्भ विज्ञान। भूगर्भ विज्ञान का मतलब यानी ज्वालामुखी कैसे आते हैं, चट्टानों का रूप कैसे है, यानी भूगर्भ के नीचे क्या क्या हलचल है, दुर्बलता मंडल क्या है, लावा क्या है, मैग्मा क्या है, इन चीज़ों के बारे में इसमें अध्ययन किया जाता है। ये कौन सा विज्ञान है? ये प्राकृतिक विज्ञान है। तो ये भूगर्भी विज्ञान इसकी एक ब्रांच है। तो इसी में भी हम यही देखते हैं कि इसमें भू आकृति विज्ञान में कि ज्वालामुखी कैसे बने, पर्वत कैसे बने, पठार कैसे बने, मैदान कैसे बने, भूकंप कैसे आया और लावा कैसे, पृथ्वी की आंतरिक संरचना कैसे है, उनका घनत्व कैसा है, दबाव कैसा है, तापमान कैसा है, प्रत्येक साधन कौन सा है और प्रत्येक साधन ये हम इसमें चर्चा करते हैं। तो हो गई कंसेप्ट क्लियर, दोनों आपस में क्या है, कोरिलेट है, आपस में अंतर संबंधित है प्यारे बच्चों। अब देखते हैं जलवायु विज्ञान। कौन सा विज्ञान? जलवायु विज्ञान, जिसे हम क्या कहते हैं, क्लाइमेटोलॉजी। क्या बोलेंगे? क्लाइमेटोलॉजी, यानी जिसके बारे में जलवायु का अध्ययन किया जाए। और ये क्या है? मौसम विज्ञान, यानी ये किसका क्या है, संस्थान भी है मौसम विज्ञान की, जो हमें वायुदाब, तापमान, वर्षा इनके बारे में बताता है। तो ये दोनों भी आपस में क्या है, अंतर संबंधित। इसको लिखना चाहो तो लिख लो मीट्रियोलॉजिकल या मीट्रियोलॉजी। अगला देखते हैं समुद्र विज्ञान। आप समुद्र विज्ञान में देखोगे महासागरों के बारे में, समुद्रों के बारे में, उनके जल के बारे में, उनके तापमान के बारे में, उनकी लवणता के बारे में, उनके संसाधनों के बारे में। किसमें? समुद्र विज्ञान में, जिसको बोलते हैं हम ओशियनोग्राफी। और जल विज्ञान, इसको बोलेंगे हम हाइड्रोलॉजी। तो यानी आप हाइड्रोलॉजी में किसका अध्ययन करोगे? जल विज्ञान क्या नहीं, जल के बारे में जानोगे, वही जल में क्या संसाधन है, क्या खनिज है, कौन से तत्व है, क्या लवणता है, तो दोनों का आपस में क्या है, अंतर संबंध है। मृदा भूगोल, आपने मृदा के बारे में देखा था, और क्या मृदा विज्ञान पेडालॉजी, इसको आप लिख लो सॉइल ज्योग्राफी, और इसको लिख लो आप पेडालॉजी।
तो यानी प्यारे बच्चों, आपको इस डायग्राम से स्पष्ट हो गया होगा कि जो प्राकृतिक विज्ञान की ब्रांचेज है और जो हमारे फिजिकल ज्योग्राफी की ब्रांचेज है, उन दोनों में समान समान अध्ययन किया जाता है और दोनों आपस में क्या है, अंतर संबंधित है। जिस प्रकार से हमारा एक शरीर है, इस शरीर के अंदर हमारे क्या है, अलग-अलग अंग है, कहीं पे हाथ है, कहीं पे कान है, कहीं पे क्या है, पैर है, और ये सब आपस में जुड़े हुए हैं क्योंकि पूरे शरीर की रचना किससे हुई है, इसी से। इसी प्रकार ये चीज़ें भी आपस में क्या है, जुड़ी हुई है। तो बच्चों कंसेप्ट क्लियर कि जो हमारा भौतिक भूगोल है और प्राकृतिक विज्ञान है, उसकी सभी शाखाएं आपस में क्या है, अंतर संबंधित है या अंतरापृष्ठ, इंट्राफेस। परंपरागत भौतिक भूगोल भौमिकी, मौसम विज्ञान, जल विज्ञान और मृदा विज्ञान से संबंधित है। कौन सी परंपरागत भौतिक भूगोल यानी पुरानी भौतिक भूगोल किससे? भौमिकी, मौसम विज्ञान, जल विज्ञान और मृदा विज्ञान से संबंधित है। इस प्रकार भू आकृति विज्ञान, जलवायु विज्ञान, समुद्री विज्ञान, मृदा भूगोल का प्राकृतिक विज्ञान से क्या है, निकट का संबंध है। इस प्रकार भू आकृति विज्ञान, जलवायु विज्ञान, समुद्र विज्ञान और मृदा भूगोल का आपस में प्राकृतिक विज्ञान से निकट का संबंध है। आपको लग रहा होगा कि सर वास्तव में हमें क्या आ रहा है, अच्छी तरह से समझ में आ रहा है, क्योंकि हम जब एनसीईआरटी की पाठ्य पुस्तक देखते हैं बच्चों तो उसमें डिटेल से लिखा हुआ है, जैसे निबंध लिखा हुआ, तो हमें लगता है पता नहीं क्या रामायण लिखी हुई है, और हमने तो क्या लिया है, नया नया सब्जेक्ट लिया है, मगर आपको क्या नहीं करना, घबराने की जरूरत नहीं है। अपनी सूचनाएं इन्हीं विज्ञानों से प्राप्त करते हैं। कौन? क्योंकि ये अपनी सूचनाएं इन्हीं विज्ञानों से, किनसे? भूआकृति विज्ञान किससे? भौमिकी से। जल विज्ञान किससे? मौसम विज्ञान से। सामुद्रिक विज्ञान किससे? जल विज्ञान से। और मृदा भूगोल किससे? मृदा विज्ञान से। ये सूचनाएं इन्हीं से प्राप्त करते हैं, यानी इन्हीं विज्ञानों से क्या भूगोल अपनी सूचनाएं प्राप्त करती है। तो क्या हुआ हमारा संबंध? निकट का संबंध हुआ किसका? भौतिक भूगोल का प्राकृतिक विज्ञान से। इधर देखो एक डायग्राम और आपको मैं दिखाता हूँ, एक डायग्राम बना बना रखा है आपके लिए, ये भी देखो, यानी ये एलिमेंट्स ऑफ ज्योग्राफी है, यानी ज्योग्राफी के क्या दिखाए हैं आपको, तत्व दिखा रखे हैं। इन एलिमेंट्स ऑफ ज्योग्राफी को हमने चार भागों में डिवाइड किया है। देखो फिजिकल ज्योग्राफी और नेचुरल साइंस, नेचुरल साइंस हमने एक तरफ रखा है, कल्चरल ज्योग्राफी और सोशल साइंस हमने एक तरफ रखा, यानी फिजिकल ज्योग्राफी में हम क्या करेंगे, लैंड फॉर्म्स का अध्ययन करेंगे। लैंड फॉर्म्स का मतलब क्या होता है बच्चों, स्थल रूपों का अध्ययन करेंगे। किनका अध्ययन करेंगे, स्थल रूपों का, यानी कहाँ पर्वत है, कहाँ पठार है, कहाँ मैदान है, कहाँ नदियाँ हैं, कहाँ झीलें हैं, और उन्हीं का अध्ययन किसमें करेंगे हम, प्राकृतिक विज्ञान में करेंगे। फिर हम रॉक्स और चट्टानों की बात करेंगे, यानी चट्टानों और खनिजों के बारे में समझेंगे। यानी हम क्या करेंगे, जो हमारा विषय है प्राकृतिक विज्ञान का, कौन सा, भौमिकी विज्ञान, उस भौमिकी विज्ञान में भी हम क्या पढ़ते हैं, चट्टानों के बारे में पढ़ते हैं। पृथ्वी के अंदर कौन सी चट्टानें पाई जाती है और किस प्रकार की चट्टानें पाई जाती है और इनमें कौन से मिनरल्स पाए जाते हैं, कौन से खनिज तत्व पाए जाते हैं, एलिमेंट्स पाए जाते हैं, तो उनका अध्ययन भी पाए इसमें भी करेंगे हम फिजिकल ज्योग्राफी में। और इससे भी, क्योंकि अभी आपने देखा कि ये किससे प्राप्त करते हैं, विज्ञानों से प्राप्त करते हैं। तो देखिए फिर वाटर, जल की बात की हमने किसमें, ओशियनोग्राफी में। फिर हमने वेदर और क्लाइमेट की बात की, वेदर का मतलब मौसम और क्लाइमेट का मतलब जलवायु के बारे। फिर हमने प्लांट्स की बात की, फिर एनिमल्स की और फिर सॉइल की, यानी ये सभी किसके एलिमेंट्स, नेचुरल साइंस के और फिजिकल ज्योग्राफी के, तो आपस में कोरिलेट। कल्चरल ज्योग्राफी और सोशल साइंस, इसको हम हमारा दूसरा टॉपिक भूगोल और सामाजिक विज्ञान के संबंध में देखेंगे। थोड़ा बहुत यहाँ भी चर्चा कर लेते हैं। इसमें हम पॉपुलेशन की चर्चा करेंगे और इकोनॉमिक एक्टिविटीज, आर्थिक क्रियाओं की बात करेंगे, भाषाओं की बात करेंगे, धर्म की बात करेंगे, पॉलिटिकल सिस्टम, राजनीतिक तंत्र की बात करेंगे, सेटलमेंट, अधिवासों की बात करेंगे और फूड के बारे में चर्चा करेंगे। भूगोल के क्षेत्र, फील्ड ऑफ ज्योग्राफी, यानी इसके बारे में आप हमने पिछले चैप्टर में भी पढ़ा था, मगर पिछले चैप्टर में क्या है आपको अच्छी तरह समझ में नहीं आया होगा, क्योंकि इसमें जो हमने जो डायग्राम बना रखा था उस डायग्राम में कुछ अक्षर साफ नहीं दिख रहे थे, मगर यहाँ पे मैंने आपको अच्छी तरीके से समझाऊं। यानी ये है हमारे भूगोल के क्षेत्र। इस भूगोल के क्षेत्र को आप देखो कैसे समझोगे इस डायग्राम को। आप पहले ये डायग्राम देखो, इस डायग्राम को सबसे पहले आप समझने से पहले इसे आप क्या करो, अपने में डिवाइड करो। यानी ये जो भूगोल के क्षेत्र है, फील्ड ऑफ ज्योग्राफी, इसमें कुछ चीजें नीचे की ओर लिखी हुई है इस लाइन के, और कुछ चीजें बाहर की ओर लिखी हुई है। यानी अंदर की जो चीजें लिखी हुई है वो भूगोल की शाखाएं हैं। क्या है? ब्रांच ऑफ ज्योग्राफी, भूगोल की शाखाएं। और बाहर जो शाखाएं लिखी हुई है वो अपने अलग शाखाएं हैं, अपने स्वतंत्र विषय हैं, क्योंकि वहां पे अलग विषय, मगर ये दोनों आपस में क्या है, कोरिलेटेड है, आपस में इंटरफेस है, आपस में अंतर संबंधित है, दोनों में निकट का संबंध है। कैसे? क्योंकि हम देखेंगे अभी क्या देगा, जियोमॉर्फोलॉजी किससे संबंधित है, जियोलॉजी से, क्लाइमेटोलॉजी किससे है, मेट्रियोलॉजी से, तो आपस में संबंधित है। इसी प्रकार से ये संबंध है। यानी हम बात करें यहां से आर्थिक भूगोल से, यानी अर्थशास्त्र या आर्थिक भूगोल, हमारा सब्जेक्ट आर्थिक भूगोल, जनसंख्या भूगोल, राजनीतिक भूगोल, ऐतिहासिक भूगोल, सामाजिक भूगोल, यानी हम बात करें भौगोलिक चिंतन और सांस्कृतिक भूगोल तक, तो ये सभी विषय हमारे समाज शास्त्र में आते हैं। आपने नाइन्थ और टेंथ में पढ़ा होगा कि समाज शास्त्र, सॉरी, सामाजिक विज्ञान, सामाजिक विज्ञान में आपने पढ़ा, भूगोल पढ़ा, इतिहास पढ़ा, अर्थशास्त्र पढ़ा और क्या पढ़ा, राजनीति विज्ञान पढ़ा। यानी ये विषय किसमें पढ़े आपने? सामाजिक भूगोल में पढ़े। कौन कौन से? अर्थशास्त्र, जनान की, राजनीति शास्त्र, इतिहास, समाजशास्त्र, दर्शन शास्त्र और मानव शास्त्र, इनकी विस्तृत विवेचना आगे करें। और आप यहां से देखोगे आर्थिक सांख्यिकी से लेके आप मृदा विज्ञान तक जाओगे तो ये विषय किसमें आएंगे? नेचुरल साइंस में। किससे आएंगे? प्राकृतिक विज्ञान में। जैसे हमने देखा आर्थिक सांख्यिकी, भूगोल में परिमाणात्मक परिवर्धी, आर्थिक सांख्यिकी मतलब इकोनॉमिक स्टैटिकल डेटा, जो हमारे जो सांख्यिकी आंकड़े होते हैं उन आंकड़ों का यदि हम देखा जाए तो वो आंकड़े कौन इकट्ठा करता है? आर्थिक सांख्यिकी विभाग इकट्ठा करता है। मगर वो हमारे भी भूगोल में भी काम आता है उन आंकड़ों का। फसलों का उत्पादन ले लो, खनिजों के बारे में ले लो या वनों के बारे में ले लो, सभी के डाटे हमें उपलब्ध कराते हैं। दूसरा देखते हैं गणित और खगोल की। अब क्या हो गया सर, गणित कैसे प्राकृतिक विज्ञान हो गया? गणित भी क्या है? प्योर नेचुरल साइंस है। कैसे? मैं कहूँ दो और दो कितने होते हैं? चार होते हैं। तो इसमें कोई तर्क की जरूरत है? नहीं है तर्क की जरूरत। इस प्रकार से ये भी क्या है? प्राकृतिक विज्ञान है। और हमारे भी क्या चलती है? गणित और खगोल की भूगोल। आपने देखा एस्ट्रोनॉमिक ज्योग्राफी, खगोलीय भूगोल, सोलर सिस्टम, सौरमंडल में आप पढ़ते हो कि बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। बुध का घनत्व इतना है, तापमान इतना है, इतनी दूरी पे यह परिक्रमा करता है, वो इससे इतनी दूरी पे है। क्या करते हो? कैलकुलेशन करते हो। तो आप कहोगे सर ये क्या बात हुई, इससे अच्छा तो हम गणित सब्जेक्ट ही ले लेते, गणित में पढ़ लेते। प्यारे बच्चों घबराने की जरूरत नहीं है, गणित जितनी कैलकुलेशन नहीं है इसमें, इसमें कुछ शॉर्ट कैलकुलेशन है जिनके बारे में हम देखते हैं। फिर है भूविज्ञान, अभी देखा हमने भू आकृति विज्ञान से संबंधित यानी भूविज्ञान। मौसम विज्ञान किससे? जलवायु विज्ञान से। जल विज्ञान समुद्र विज्ञान से, मृदा विज्ञान मृदा भूगोल से। आगे का है यह है बायोलॉजी, जैविक भूगोल, यानी कहें हम जैविक भूगोल यानी वनस्पति विज्ञान में पादप भूगोल, पर्यावरण भूगोल में हम पढ़ते हैं flora and fauna, plants animals पढ़ते हैं ना, पौधे पारिस्थितिकी तंत्र, फूड चेन, पोषण स्तर, इन सब की चर्चा पादप भूगोल के अंदर। वनस्पति विज्ञान अलग से सब्जेक्ट चलता है साइंस में, तो ये भी आपस में क्या है, कोरिलेटेड। फिर है प्राणी विज्ञान में प्राणी भूगोल, जंगल में जीव जंतु, शेर, जानवर किन किस किसमें? प्राणी भूगोल में जरूरी है। और ऐसे अलग से सब्जेक्ट प्राणी विज्ञान, परिस्थिति विज्ञान और मानव भूगोल। फिर है पर्यावरण भूगोल और पर्यावरण विज्ञान, ये आपस में कोरिलेटेड इस प्रकार से है। अब देखते हैं जैव भूगोल वनस्पति शास्त्र, जीव विज्ञान तथा पारिस्थितिक विज्ञान से अत्यधिक निकटता से जुड़ा हुआ है। क्यों जुड़ा हुआ है? क्योंकि मानव विभिन्न स्थितिक निकेत में निवास करता है, यानी इन्हीं के आसपास में। एक भूगोलवेत्ता को गणित और कला विशेषतः मानचित्र रेखांकन में क्या होना चाहिए? निपुण होना चाहिए। किसको? एक भूगोलवेत्ता को। किनमें? इन चीजों में क्या होना चाहिए? निपुण होना चाहिए, उसको दक्ष होना चाहिए, क्योंकि इसमें भी क्या चलती है? कैलकुलेशन। कैसे? आपकी एक इन दो किताबों के अलावा एक किताब और चलती है प्यारे बच्चों, ध्यान हो तो आपको, भूगोल में प्रयोगात्मक कार्य, प्रैक्टिकल इन ज्योग्राफी। उस प्रयोगात्मक कार्य में आप क्या करते हो? पूरी की पूरी कैलकुलेशन करते हो कि अक्षांश कितने, देशांतर कितने, उनके बीच की दूरी कितनी है, कि घाटी कैसे बनानी है, कितनी समूची रेखाओं के अंतराल पे बनानी है, ये चीज़ें देखते हो ना आप। तो ये क्या है कि मानचित्र रेखांकन में निपुण होना चाहिए। भूगोल खगोल की स्थितियों के अध्ययन से भी जुड़ा हुआ है, जो अक्षांश और देशांतरण का विवरण प्रस्तुत करते हैं। आपने चैप्टर फर्स्ट भारत भूगोल में देखा था, अक्षांश देशांतर को समझाए थे ना कि जो पश्चिम से पूर्व की ओर रेखाएं खींची जाती है उन्हें हमने क्या कहा था? अक्षांश कहा था। और जो उत्तर से दक्षिण की ओर जो रेखाएं खींची गई उन्हें क्या कहा था? उसको हमने देशांतर कहा था। यानी यह रेखाएं क्या है? देशांतर रेखाएं, और ये रेखाएं क्या है? अक्षांश रेखाएं। पृथ्वी का आकार जियोड है, भू आ, आब है। आपको यदि पूछा जाए तो आप क्या कहते हो कि पृथ्वी क्या है? गोल है। कोई कहता है क्या है? फुटबॉल की तरह है। कोई क्या कहता है? अलग अलग उदाहरण देते हैं। मगर पृथ्वी का आकार यदि आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो आप लिखोगे जियोड, यानी भू आब, यानी पृथ्वी का आकार कैसे? भूहा, यानी संतरे की तरह है। संतरे की तरह नहीं लिखना, आपको लिखना है भू आब। परंतु भूगोलवेत्ता का मूल उपकरण क्या है? मानचित्र है, जो द्विआयामी प्रदर्शन करता है, यानी एज ए टूल ज्योग्राफर के पास क्या होना चाहिए? मैप होना चाहिए, बहुत जरूरी है। भू आपको दी आयामी में परिवर्तन करने का समाधान लेखाचित्र या गणितीय रीति से निर्मित प्रक्षेपण द्वारा प्राप्त हो सकता है। आप क्या पढ़ते हुए प्रक्षेप पढ़ोगे प्रयोगात्मक भूगोल में।
One standard line projection, two standard line projection, Bonne प्रक्षेपण, खमध्य प्रक्षेप, ध्रुवीय प्रक्षेप, बेलनाकार प्रक्षेप और मर्केटर प्रक्षेप, यानी कई प्रकार के प्रक्षेप। यानी अक्षांश और देशांतर रेखाओं के जाल को क्या कहा? प्रक्षेपों के द्वारा अलग अलग प्रक्षेपों की रचना विधि के द्वारा समझाया। तो इनका समाधान प्रक्षेपण द्वारा प्राप्त हो सकता है। रेखात्मक तथा परिमाणात्मक तकनीकी में गणित, सांख्यिकी और अर्थमिति में परिवर्तनता की आवश्यकता होती है। अब देखो सांख्यिकी और अर्थमिति में, यानी आप गणित में क्या पढ़ा था? माध्य, माध्यिका, बहुलक, समांतर माध्य, मानक विचलन, इन चीज़ों के बारे में पढ़ा था। हाँ सर पढ़ा था, मगर यही चीज़ें आपको क्या पढ़ना पड़ेगा? भूगोल के प्रयोगात्मक कार्य में भी आपको माध्य, माध्यिका, बहुलक ये निकालना पड़ेगा। तो गणित भी आना जरूरी है। किसके हो? एज ए जियोग्राफर, एक भूगोलवेत्ता को गणित का नॉलेज भी जरूरी है। तो हुआ ने क्या, भूगोल का कार्य क्षेत्र बहुत ही व्यापक, घबराने की जरूरत नहीं है, सबसे इजी सब्जेक्ट है। कहीं आप सब सोचो कि सर इसमें तो ये भी पढ़ना पड़ेगा, वो भी पढ़ना पड़ेगा, इतने अटम सटम पता नहीं क्या क्या बता दिया आपने। बहुत ही easy subject and scoring subject है। मानचित्र कलात्मक कल्पना द्वारा तैयार किए जाते हैं। खाका खाका मानस मानचित्र और मानचित्र कला हेतु कला में निपुणता आवश्यक है, यानी आपको ड्राइंग भी बनाना आना चाहिए कि आपको स्केल बनाना है तो उसमें किस प्रकार के कलर बनना चाहिए, मैप बनाना है जल्दी हाथों से ड्राइंग से तो हमें क्या करना चाहिए, ड्राइंग आना चाहिए कि किस प्रकार से हमें मैप बनाना है इस प्रकार से। तो हमें कला में भी क्या होना चाहिए, निपुण होना चाहिए। अब देखते हैं भूगोल एवं सामाजिक विज्ञान। अभी तक हमने क्या देखा, भूगोल और प्राकृतिक विज्ञान। कौन सा भूगोल? भौतिक भूगोल। अब सिर्फ देखेंगे हम भूगोल और सामाजिक विज्ञान। तो प्यारे बच्चों, आपको ध्यान है कि हमने पिछली कक्षाओं में भूगोल को किसके भाग के रूप में पढ़ा था? सामाजिक विज्ञान के भाग के रूप में पढ़ा था। कि सामाजिक विज्ञान में हमने एक भाग में भूगोल का भी क्या किया था, अध्ययन किया था। तो आपको पता है कि भूगोल सामाजिक विज्ञान में भी क्या है, निकटता का संबंध है। सामाजिक विज्ञान का भूगोल के एक शाखा से अंतरापृष्ठ संबंध है, एक ब्रांच के रूप में। कैसे कि हमने क्या देखा कि हमने पॉलिटिकल साइंस भी देखी, उसमें हमने इकोनॉमिक्स भी देखी, हिस्ट्री भी देखी और क्या देखी, ज्योग्राफी भी देखी। तो एक शाखा के रूप में इसका अंतरापृष्ठ है या क्लोजर रिलेशन है।
भूगोल और इतिहास में अंतर संबंध का विवरण पहले ही दिया जा चुका है कि भूगोल और इतिहास दोनों आपस में अंतर संबंध है। कहा जाता है कि ज्योग्राफी रिवेल्स ऑटोमेटिकली हिस्ट्री, यानी दोनों के आपस में संबंध है। प्रत्येक विषय का एक दर्शन होता है, उस विषय के लिए मूल आधार होता है। दर्शन किसी विषय को जड़ प्रदान करके उसके विकास प्रक्रिया में स्पष्ट ऐतिहासिक भूमिका प्रस्तुत करता है। यानी प्रत्येक विषय का क्या है, एक दर्शन है। कल आपने एक ब्रांच पढ़ी थी, इवोल्यूशन ऑफ ज्योग्राफिकल थॉट, यानी भौगोलिक विचारधारा का इतिहास। उस भौगोलिक विचारधारा के इतिहास पुस्तक में आप अलग अलग विद्वानों के, जैसे कोल रिटर हो गया, हम्बोल्ट हो गया, कांट हो गया, हॉटसोन हो गया, हेटनर हो गया, यानी अलग अलग भूगोलवेत्ताओं का क्या पढ़ोगे, दर्शन पढ़ोगे कि इस भूगोलवेत्ता ने क्या कहा, क्या बताया। तो ये दर्शन शास्त्र से भी क्या है, क्लोजर रिलेशन है, निकट का संबंध है। इस प्रकार भौगोलिक चिंतन का इतिहास आ गया ना पुस्तक इवोल्यूशन ऑफ ज्योग्राफिकल थॉट, यानी भौगोलिक चिंतन का इतिहास भूगोल की मात्र शाखा के रूप में सर्वत्र पाठ्यक्रम में सम्मिलित किया जाता है। जैसे आप अगली कक्षाओं में जाओगे तो इसकी एक पूरी पुस्तक मिलेगी आपको, और उस पुस्तक में आपको अलग-अलग ज्योग्राफर्स की क्या मिलेगी, पूरी बातें मिलेगी कि कौन सी किताबें लिखी, कहाँ कहाँ यात्राएं की, भूगोल में उसने क्या योगदान दिया, भूगोल में उसने कौन कौन से आविष्कार किए, ये सब चीज़ें किसमें पढ़ेंगे, भौगोलिक चिंतन का इतिहास। जैसे आपने पढ़ा था ना इरेटोस्थनीज, फर्स्ट ज्योग्राफी वर्ड किसने दिया, इरेटोस्थनीज ने। मानचित्र भूगोल का पिता किसे, टोलमी को। उनके बारे में पूरी विस्तृत विवेचना आपको इसमें पड़ेगी, उनका दर्शन पढ़ने को मिलेगा हमें। सामाजिक विज्ञान के सभी विषय समाजशास्त्र, राजनीति विज्ञान, अर्थशास्त्र, जनान की सामाजिक यथार्थता का अध्ययन करते हैं। कौन कौन से विषय सामाजिक विज्ञान के प्यारे बच्चों? पॉलिटिकल साइंस, राजनीति विज्ञान, समाजशास्त्र, एंथ्रोपोलॉजी, साइकोलॉजी, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी और हिस्ट्री। ये किसके पार्ट है? ये सामाजिक विज्ञान के पार्ट है। कौन कौन से? History, geography, economics, psychology, anthropology, sociology और पॉलिटिकल साइंस। ये सामाजिक विज्ञान के सभी विषय हैं और ये रियलिटी का अध्ययन करते हैं। रियलिटी का कैसे कि आप पढ़ोगे किसमें, राजनीति विज्ञान में कितने राज्य हैं, कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, उन राज्यों में किस प्रकार की सरकारें हैं, किस प्रकार का शासन है, संविधान कैसा है, वहाँ पे लोकतांत्रिक व्यवस्था कैसे है। तो ये क्या है, रियलिटी है, यथार्थ है। इतिहास में आप देखोगे कि कौन सा युद्ध कहाँ लड़ा गया, कब लड़ा गया, क्यों लड़ा गया, क्या कारण रहे, तो क्या है वो रियलिटी, यथार्थता। तो ये क्या करते हैं, यथार्थता का अध्ययन प्रस्तुत करते हैं। कौन? समाज विज्ञान के जो विषय दिखा रखे हैं ये। भूगोल की सभी शाखाएं, चाहे सामाजिक भूगोल हो, राजनीतिक भूगोल हो, आर्थिक भूगोल हो, जनसंख्या भूगोल हो, अधिवास भूगोल है, आदि विषयों से घनिष्ठता से जुड़े हुए हैं। ये अभी आपको क्या बताया मैंने, डायग्राम दिखाया था। अब ये दोबारा आपको डायग्राम इसलिए दिखाया क्योंकि आप यहाँ अर्थशास्त्र से लेके और यहाँ मानव शास्त्र तक यह विषय किससे संबंधित है, ये सामाजिक भूगोल से या सामाजिक विज्ञान से संबंधित है, जो आपने पिछले डायग्राम में भी यहाँ अंग्रेजी में देखा और यहाँ आप हिंदी में देखोगे। आर्थिक भूगोल, जनसंख्या भूगोल, राजनीति भूगोल, ऐतिहासिक भूगोल, सामाजिक भूगोल, भौगोलिक चिंतन और सांस्कृतिक भूगोल, ये सब के सब आपस में कोरिलेटेड है। इनकी हम एक एक की करके व्याख्या करते हैं, उनको अब मैं सविस्तार से समझाता हूँ। इनमें से प्रत्येक में स्थानिक विशेषताएं मिलती है। राजनीति शास्त्र का मूल उद्देश्य क्या है? राज्यों के क्षेत्र के बारे में, उनकी जनसंख्या और उनकी सोवरेनिटी यानी प्रभुसत्ता का क्या करना है, विश्लेषण करना है। किसमें? राजनीति में। राजनीति भी एक सब्जेक्ट चलता है ना, उसके आगे भी क्या जुड़ा हुआ है? विज्ञान, राजनीति विज्ञान। तो ये क्या करता है इनके बारे में, जबकि राजनीतिक भूगोल क्या है, एक क्षेत्रीय इकाई के रूप में राज्य तथा उसकी जनसंख्या के राजनीतिक व्यवहार का क्या करता है, अध्ययन करता है। राजनीतिक भूगोल में पढ़ोगे आप। अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र हमें क्या बताता है? अर्थशास्त्र में आप क्या पढ़ते हो कि मांग कितनी है, लोच कितनी है, कीमत कितनी है, उत्पादन कितना है, डिमांड कितना है, मार्केट में वैल्यू क्या है, सब कुछ किसमें पढ़ते हो? अर्थशास्त्र में। उसका उत्पादन क्या है, वितरण क्या है, विवरण क्या है, विनियम क्या है और उपभोग का विवेचन करते हैं। इसी प्रकार आप आर्थिक भूगोल में यानी आप क्या पढ़ोगे, वेबर की थ्योरी, स्मिथ, स्मिथ की थ्योरी, लॉज की थ्योरी, उनका संसाधनों का वितरण किस प्रकार है, संसाधन कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, सब कुछ किसमें, आर्थिक भूगोल में सब चीजें आपको मिलेगी। तो ये भी अर्थशास्त्र और आर्थिक भूगोल भी आपस में कोरिलेटेड। इन विशेषताओं से प्रत्येक का स्थानिक पक्ष होता है, अतः वहाँ आर्थिक भूगोल की भूमिका आती है जो उत्पादन, विनियम, वितरण और उपभोग के स्थानिक पक्ष का अध्ययन करते हैं। जनसंख्या भूगोल जनांकी से संबंधित है। अब आपने जनसंख्या भूगोल सामाजिक विज्ञान में पढ़ा कि हम क्या जाते हैं, जनगणना के आंकड़े इकट्ठे करने जाते हैं कि आपके कितने लोग हैं, क्या व्यवसाय करते हैं, आपकी एजुकेशन क्या है, घर में कितने मेंबर है, कौन कितना कितना पढ़ा लिखा हुआ है, किसके कितने कितने बच्चे हैं, वो पूरे डेटा हम इकट्ठे करते हैं। और फिर उन इकट्ठे किसमें किया हमने, जननांकी में। और फिर उनका हम विस्तार से किस राज्य में, किस रा, राजधानी, किस सॉरी किस ब्लॉक के अंदर, किस देश के अंदर कितनी कितनी जनसंख्या निवासित है, उन सब का क्या करेंगे हमें, जनसंख्या भूगोल में अध्ययन करेंगे। तो ये भी किससे, इससे निकटता से जुड़ा हुआ है। अतः इस पर उपयुक्त विवेचन से स्पष्ट है कि भूगोल प्राकृतिक और सामाजिक विज्ञानों से क्या है, घनिष्ठता से संबंधित है। ये अध्ययन के विधि तंत्र और उत्पादनों का अनुसरण करता है जो अन्य विषय से फरता करता है, यानी इसका अलग से मेथोडोलॉजी है, कल बताई थी, चर्चा की थी, यानी विधि तंत्र। इसका अन्य विषयों से प्रासरणी संबंध होता है, ऑस्मोटो ऑस्मोटिक संबंध। ऑस्मोटिक यानी कहीं पे जल ज्यादा है और वो रिसाव होके दूसरी जगह चला गया तो वहां पे भी वो उसको क्या पूछ गया, जहाँ पे कम मात्रा में जल था या जहाँ पे सूखा था, यानी इस जगह जल ज़्यादा है और यहाँ पे बिल्कुल नहीं है, तो ये जल का फैलाव होके कहाँ चला गया, यहाँ पे चला गया, यानी यहाँ भी कम वाली जगह भी ये जल पहुँच गया। उसी प्रकार से हमारा जो शरीर है, हमारे झिल्लियों से अलग-अलग से क्या है, झिल्लियों से बंधा हुआ है, फिर भी इसमें हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन है, रक्त संचार, रुधिर संचार पूरे शरीर में होता रहता है। उसी प्रकार से भूगोल की पूरी शाखाओं का इससे आपस में संबंध है, चाहे वो प्राकृतिक विज्ञान हो, चाहे सामाजिक विज्ञान हो, चाहे वो मृदा विज्ञान हो, चाहे वो बॉटनी हो, जूलॉजी हो, चाहे कोई सा भी सब्जेक्ट हो। देखो, सभी विषयों का अपना निजी विषय क्षेत्र होता है और भूगोल व्यष्टिपरक सूचनाओं के बहाव का अवरोध नहीं करता। जैसे कि शरीर के सभी केशिकाओं की एक झिल्ली द्वारा पृथक पहचान होती है, परंतु सभी का ब्लड सर्कुलेशन, रक्त का बहाव अवरुद्ध नहीं होता। इस प्रकार से सब अलग-अलग। और यह हमारे क्या आगे फील्ड ऑफ ज्योग्राफी यानी भूगोल के क्षेत्र, यानी सभी के आपस में संबंध। तो प्यारे बच्चों, आपने इस चैप्टर पार्ट टू में, चैप्टर फर्स्ट पार्ट टू में क्या देखा, भौतिक भूगोल का प्राकृतिक विज्ञान से संबंध, जिसमें भौतिक भूगोल की शाखाएं और प्राकृतिक विज्ञान की शाखाओं का आपस में कोरिलेट करना, इंटरफेस करना। फिर क्या देखा, भूगोल और सामाजिक विज्ञान में आपस में क्या संबंध है, इनका हमने सविस्तार विवेचन किया। तो बच्चों, आप अपनी जो चीज़ें आपकी पाठ्य पुस्तक में नहीं है उनको अपनी नोटबुक में नोट कीजिए और वीडियो को पॉज करके बार-बार देखिए और इस पहले चैप्टर को समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आप जब आगे जाओगे तो आपका जो फाउंडेशन है, फाउंडेशन का मतलब क्या, आपकी जो कक्षा 11 और 12 के जो सब्जेक्ट हैं, जैसे भूगोल है, तो यही चीज़ें आपको आगे बहुत काम आएगी। इसलिए आपका फाउंडेशन क्या होना ज़रूरी है, मजबूत होना ज़रूरी है, स्ट्रोंग होना ज़रूरी है। इसलिए इनको नोट कीजिए और याद करने की कोशिश कीजिए और तब तक बने रहिए मेरे साथ जब तक ना मिलूँ मैं अगले वीडियो में। Thank you.
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा 12 में इंग्लिश विषय में डीप वाटर।
बच्चों, आज हम जिस चैप्टर की शुरुआत करने वाले हैं उसका नाम है डीप वाटर, एकदम गहरा पानी। अब भाई इस चैप्टर का नाम डीप वाटर क्यों है? क्योंकि जो लेखक है उसको पानी से डर लगता है। अब जाने कि लेखक को पानी से डर क्यों लगता है और किस प्रकार से वो इस डर के ऊपर विजय प्राप्त करेगा। चलो करते हैं बच्चों इस चैप्टर के पहले भाग की शुरुआत। It had happened when I was ten और ट्वेल्व ईयर्स ओल्ड। तो अब लेखक बोल रहा है कि ये हुआ था जब मैं दस या ग्यारह साल का था। I had decided to learn to swim, और मैंने इस उम्र में फैसला किया था कि मैं तैरना सीखूंगा। There was a pool at the Y M C A in Yakima that offered exactly the opportunity. और फिर क्या हुआ भाई, एक पूल था वाई एम सी ए में याकिमा में जो कि ऑफर कर रहा था, प्रदान कर रहा था बिल्कुल सही अपॉर्चुनिटी, सही अवसर। The Yakima river was treacherous. जो याकिमा नदी थी वो कैसी थी? ट्रेचरस थी, जोखिम भरी थी। Mother continually warned against it. और जो मेरी माता थी वो निरंतर चेतावनी देती थी कि भाई उस नदी में नहीं जाना। And kept fresh in my mind the details of each drowning in the river. और मेरी, मेरी माता मुझे बार बार याद दिला के क्या करती थी भाई, ताज़ा रखती थी मेरे दिमाग में जो डिटेल्स थी, यानी कि जो विवरण थे, हर बार जब मैं डूबता था उस नदी में उनको, मतलब मेरी माता बार बार उस नदी के खिलाफ मुझे चेतावनी देती थी और मेरी वो जो सारी डूबने वाले जो विवरण थे उनको याद दिला के उन विवरणों को ताज़ा रखती थी। But the Y M C A pool was safe. पर ये जो वाई एम सी ए पूल था वो बिल्कुल सेफ था। It was only two और थ्री फीट डीप। और ये जो पूल था ना बच्चों, ये दो या तीन फीट गहरा था। एट द शैलो एंड, उथले एंड पर। And while it was nine feet deep at the other, और दूसरी तरफ वो नौ फीट गहरा था। द ड्रॉप वॉज ग्रेजुअल. पर ये जो गिराव था, यानी कि दो से तीन फीट का नौ फीट तक, ये जो गिराव था ये बिल्कुल धीरे धीरे होता था। तो बच्चों यहाँ पे हमने सबसे पहले देखेंगे मीनिंग्स कौन-कौन से पढ़े हैं। देखिए सबसे पहला है डिसाइडेड। डिसाइडेड मतलब फैसला किया। ऑफर्ड मतलब प्रदान करना। एग्जैक्टली मतलब सही। अपॉर्चुनिटी मतलब अवसर। ट्रेचरस मतलब जोखिम भरा। कंटिन्यूली मतलब निरंतर। वॉर्न्ड यानी कि चेतावनी दी। फ्रेश मतलब ताज़ा। डिटेल्स यानी कि विवरण। और ड्राउनिंग मतलब डूबने वाला।
I got a pair of water wings and went to the pool. भाई मैंने ले लिए पानी में जो, अ, तैरने के लिए मदद करने वाले जो विंग्स होते हैं ना, और फिर मैं पानी में, पानी के लिए उस पूल के लिए चला गया। I hated to walk, walk naked into it. मुझे बहुत ज़्यादा नफरत थी नंगा होकर उस पानी में जाने से। And show my skinny legs, और ये दिखाने में कि मेरे पैर कितने पतले हैं। But I subdued my pride and did it. पर मैंने क्या किया, मैं वश में ले आया अपने उस अभिमान को और मैंने ऐसा ही किया, यानी कि भाई मैं अपने वो पतले पतले पैर लेके उस पूल में ज-, गया। From the beginning, however, I had an aversion to the water when I was in it. तो शुरुआत से ही मुझे क्या था, एक एवर्जन था, एक घृणा थी पानी से जब मैं उस पानी में होता था। This started, इस चीज़ का आरंभ हुआ था when I was 3 or 4 years old, जब मैं 3 या 4 साल का था। And father took me to the beach in California, और मेरे पिता मुझे कैलिफोर्निया के एक बीच में, यानी कि समुद्र का जो किनारा होता है ना, वहाँ पे लेके गए थे। तो बच्चों हम पहले जानेंगे कि हमने मीनिंग्स क्या-क्या पढ़े हैं। देखिए, सबसे पहला है शैलो मतलब उथला, ग्रेजुअल मतलब धीरे धीरे, नेकेड यानी कि नंगा, स्किनी मतलब पतला, सबड्यूड मतलब वश में लाया या फिर शांत किया, प्राइड यानी कि अभिमान, बिगनिंग मतलब शुरुआत, एवर्जन मतलब घृणा या फिर विमुखता, स्टार्टेड का मतलब क्या होता है, आरंभ किया। तो अब ये जो मेरी घृणा थी ना पानी से, वो आरंभ हुई थी जब मैं 3 या 4 साल का था और मेरे पिताजी मुझे समुद्र के किनारे लेके गए थे कैलिफोर्निया में। He and I stood together in the surf. हम दोनों साथ में खड़े हुए थे सर्फ के अंदर, मतलब समुद्र की वो जो तटीय लहरें थी ना, उनके सामने साथ खड़े थे। I hung on to him, और मैंने अपने पिताजी को पकड़ा हुआ था। Yet the waves knocked me down and swept me over. पर फिर भी जो लहरें थी उन्होंने मुझे गिरा दिया और क्या कर दिया, वो मेरे ऊपर से निकल गई। I was buried in water. मैं क्या हो गया, मैं पानी में डूब गया। My breath was gone, मेरी सांस चली गई। I was frightened, और मैं बहुत ज़्यादा भयभीत हो गया, डर गया। फादर लाफ, मेरे जो पिताजी थे वो बहुत हंसे। But there was terror in my heart at the overpowering force of the waves. पर वो जो ओवरपावरिंग फोर्स थी, यानी कि अत्यधिक तीव्र शक्ति थी उन लहरों की, उसके कारण मेरे दिल में एक डर बैठ गया।
My introduction to the YMCA swimming pool was revived unpleasant memories and stirred childish fevers, fears. तो बच्चों ये जो मेरा परिचय था इस YMCA swimming pool से, इस परिचय ने पुनर्जीवित कर दिए अप्रिय मेमोरीज को, पुनर्जीवित किया अप्रिय यादों को और फिर जगा दिया बचकाने डर को भी। और कौन सा बचकाना डर बच्चों? पानी का डर। तो यहाँ पे क्या क्या मीनिंग्स है देख लेते हैं। देखिए सबसे पहला है बीच मतलब समुद्र का किनारा। सर्फ मतलब समुद्र की तटीय लहरें। वेव्स मतलब लहरें। नॉकडाउन मतलब गिरा दिया। बरीड मतलब डूब गया। फ्राइटेंड मतलब भयभीत। लाफ्ट यानी कि हंसे। टेरर मतलब भय। ओवर पावरिंग मतलब अत्यधिक तीव्र। फोर्स यानी शक्ति। इंट्रोडक्शन मतलब परिचय। रिवाइव्ड मतलब पुनर्जीवित। अनप्लेजेंट मतलब अप्रिय। But in a little while I gathered confidence. पर थोड़ी ही देर में क्या हुआ, मैंने एकत्र कर लिया आत्मविश्वास। I paddled with my new water wings. और फिर मैं पानी में चलाने लगा या पानी में चलने लगा उन पानी वाले पंखों के सहारे। Watching the other boys and trying to learn by aping them. और भाई पानी में किस प्रकार से चलने लगा, मैं दूसरे लड़कों को देखते हुए और कोशिश करते हुए सीखने की। कैसे कैसे सीखने की कोशिश करके? एपिंग देम मतलब अनुकरण करते हुए उन लड़कों का मैंने सीखने की कोशिश की। I did this two और थ्री टाइम्स ऑन डिफरेंट डेज. और मैं अलग-अलग दिनों में दो तीन बार ऐसा करता। And was just beginning to feel at ease in the water. और फिर मैंने बस आरंभ ही किया था पानी के अंदर बिल्कुल एट ईज रहने का, यानी कि पानी से बिल्कुल, पानी में बिल्कुल आराम से रहने का। When the misadventure happened, जब एक मिस एडवेंचर, एक दुर्घटना घटी। भाई इस लेखक को तो वैसे भी पानी से डर लगता है और एक दुर्घटना और हो गई है बच्चों पानी में इस लेखक के साथ। अभी देखते हैं वो दुर्घटना क्या है। पहले हम क्या करेंगे, मीनिंग्स रिवाइज करेंगे। देखिए सबसे पहला है मेमोरीज। मेमोरीज मतलब यादें। स्टर्ड मतलब जगा दिया। चाइल्डिश यानी कि बचकाना। फियर्स मतलब डर। गैदर्ड मतलब एकत्र किया। कॉन्फिडेंस यानी कि आत्मविश्वास। पैडल्ड मतलब पानी में चला। एपिंग मतलब अनुकरण करते हुए। और मिस एडवेंचर यानी कि दुर्घटना।
I went to the pool when no one else was there. अब वो दुर्घटना क्या थी? मैं पूल में गया जब वहाँ पे कोई भी नहीं था। The place was quiet. वो जो पूरी जगह थी बिल्कुल शांत थी। The water was still. वो पानी भी बिल्कुल स्थिर था। And the tiled bottom was as white and clean as a bathtub. और वो जो टाइल्ड बॉटम था, यानी कि टाइलों से जो आच्छादित वो जो तला था ना उस पूल का, वो उतना ही सा-, अ, सफ़ेद और साफ था जैसे कि एक bathtub. I was timid about going in alone. मैं बहुत ज़्यादा डरपोक था। क्यों? क्यों डरपोक था मैं? क्योंकि मैं उस पानी में अकेला नहीं जाना चाहता था। So I sat on the side of the pool to wait for others. इसी कारण से भी मेरे डरपोक होने के कारण मैं उस पूल के पास में ही बैठा रहा दूसरों का इंतज़ार करते हुए। I had not been there long when in came a big bruiser of a boy. मैं वहाँ पे ज़्यादा देर नहीं इंतज़ार कर रहा था और मैं वहाँ ज़्यादा देर नहीं बैठा था कि फिर एक आया एक ब्रूजियर ऑफ अ बॉय, एक हट्टा कट्टा लड़का, प्रोबेबली 18 इयर्स ओल्ड, जिसकी उम्र शायद 18 साल की होगी। He had thick hair on his chest, और उस लड़के के छाती पर एकदम मोटे-मोटे बाल थे। He was a beautiful physical specimen, और वो जो लड़का था एक खूबसूरत शारीरिक नमूना था। With legs and arms that showed rippling muscles, एक ऐसा नमूना बच्चों जिसकी क्या थी, जिसके पैर और हाथ जो थे वो दिखाते थे रिपलिंग मसल्स, उभरे हुए लहर जैसे मसल्स, मांसपेशियाँ। तो बच्चों यहाँ पे क्या-क्या शब्द हैं देखिए, रिवाइज करेंगे। सबसे पहला है क्वाइट। क्वाइट मतलब शांत, टाइल्ड मतलब टाइल से आच्छादित, टिमिड मतलब डरपोक, अलोन यानी कि अकेला, ब्रूजिया मतलब हट्टा कट्टा, प्रोबेबली यानी शायद, थिक मतलब मोटा, ब्यूटीफुल यानी कि खूबसूरत। ही येल्ड, और वो जो लड़का था ना वो चिल्लाया, hey skinny, how do you like to be ducked. क्या चिल्लाया कि हे स्किनी, मतलब ये जो दुबला पतला लड़का है ना उसके लिए बोला वो, अ, हट्टा कट्टा लड़का कि क्या, क्या तुम्हें कैसा लगेगा अगर तुम्हें डक कर दिया जाए, तुम्हें डुबकी लगवा दी जाए पानी में। With that he picked me up and tossed me into the deep end. और ये बात बोलते हुए उस लड़के ने मुझे उठाया और मुझे उछाल के फेंक दिया उस गहरे एंड की तरफ। I landed in a sitting position, और उस पानी में मैं गया एक बैठी हुई स्थिति में ही। स्वॉलोड वाटर, मैंने निगल लिया कुछ पानी। And went at once to the bottom, और मैं झट से तल की तरफ चला गया पानी में। I was frightened, मैं फिर भयभीत हो गया। But not yet frightened out of my wits, पर मैं इतना ज़्यादा भयभीत नहीं हुआ कि क्या हो जाए, फ्राइटेंड आउट ऑफ विट्स, मतलब मैं भय विकल हो जाऊं, इतना भी मैं भयभीत नहीं हुआ था।
On the way down I planned जब मैं नीचे जा रहा था ना तले की तरफ, मैंने एक योजना बनाई। क्या योजना बनाई बच्चों, अभी जानते हैं। पहले हम मीनिंग्स को रिवाइज करेंगे। देखिए, सबसे पहला है फिजिकल यानी कि शारीरिक। फिर है स्पेसिमेन मतलब नमूना। रिपलिंग मतलब उभरा हुआ या फिर लहर जैसा। मसल्स मतलब मांसपेशी। डक्ट मतलब डुबकी लगाना। टॉस्ड मतलब फेंक दिया। पोजीशन यानी कि स्थिति। स्वॉलोड मतलब निगल लिया। फ्राइटेंड मतलब भयभीत। फ्राइटेंड आउट ऑफ विट्स मतलब भय विकल। When my feet hit the bottom, और मैंने क्या योजना बनाई कि जब मेरे जो पैर हैं वो टकराएँगे उस तले से, I would make a big jump, मैं क्या करूँगा, एक बड़ी, अ, जोर से उछलूँगा। कम टू द सरफेस, फिर मैं कहाँ पे आ जाऊँगा भाई, सतह पर आऊँगा। लाई फ्लैट ऑन इट, और फिर मैं क्या करूँगा योजना के अंदर, मेरा अगला प्लान क्या था बच्चों योजना में ही, कि फिर मैं उस सतह पर एकदम फ्लैट लेट जाऊँगा, सपाट लेट जाऊँगा। And pedal to the edge of the pool, और फिर मैं पानी में चलकर उस पूल के किनारे तक पहुँच जाऊँगा। It seemed a long way down. अब भाई मैंने योजना इतनी देर बना ली और ऐसा लगा कि बहुत लंबा समय लग रहा है मुझे नीचे पहुँचने में। Those nine feet, feet were more like ninety. वो जो नौ फीट थे ना बच्चों, वो नब्बे फीट लग रहे थे। And before I touched bottom my lungs were ready to burst. और इससे पहले कि मैं तले को छू पाता, मेरे जो लंग्स थे, जो फेफड़े थे, वो तैयार हो गए थे फटने के लिए। But when my feet hit bottom, I summoned all my strength and made what I thought was a great spring upwards. और फिर क्या हुआ बच्चों, जब मेरे पैर टकराए उस तल तक, उस पूल के तल तक, तब मैंने समन किया, बटोरा सारी अपनी ताकत को, और फिर मैंने क्या किया, मैंने एक बहुत बड़ा स्प्रिंग लिया, मतलब मैं एक बहुत ज़ोर से मैं उछला, ऐसा मुझे लगा था। लिखा हुआ है ना यहाँ पे देखो, what I thought was a great, मतलब जो मैंने सोचा ऐसा मैंने एक उछाल लिया, यानी कि असल में वो एक अच्छी उछाल नहीं थी, पर लेखक को लगा कि उसने एक अच्छी उछाल ली है। तो बच्चों यहाँ पे क्या-क्या शब्द हैं देख लेते हैं। सबसे पहला है फ्लैट। फ्लैट मतलब सपाट। पेडल मतलब पानी में चलना। एज यानी किनारा। टच्ड मतलब छुआ। समन्ड मतलब बटोरा और स्ट्रेंथ यानी कि ताकत। I imagined I would bob to the surface like a cork. अब मेरी जो योजना थी उसमें तो मैंने ये कल्पना की थी कि मैं बॉब करूँगा, ऊपर उठ जाऊँगा सतह की तरफ एक कॉर्क की तरह। कॉर्क क्या होती है बच्चों? बोतल को बंद करने का एक ढक्कन होता है एक प्रकार का, है ना। तो मेरे को लगा कि भाई जिस प्रकार से वो जो कॉर्क होती है वो ऊपर आ जाती है सतह पे उछल के, वैसे ही मैं उछल के सतह पर आऊँगा। Instead I came up slowly. और हुआ क्या, बजाय इसके मैं सतह पर धीरे धीरे आया।
I opened my eyes and saw nothing but water. Water that had a dirty yellow tinge to it. और फिर मैंने अपनी आँखें खोली और मैंने क्या पाया कि मेरे आसपास कुछ नहीं है, केवल पानी के, और ऐसा पानी जिसके अंदर क्या थी, एक पीली सी रंगत थी। आई ग्रू पैनिकी, मैं बहुत ज़्यादा घबरा गया। I reached up as if to grab a rope, और मैं ऊपर की तरफ, अ, पहुँचने की कोशिश करने लगा इस प्रकार से जैसे कि मैं पकड़ना चाहता हूँ एक रस्सी। And my hands clutched only at water. और फिर क्या हो रहा था भाई, मैं रस्सी पकड़ने की तरह ऊपर उठने की कोशिश कर रहा था, पर जो मेरे हाथ थे वो पकड़ रहे थे केवल पानी को। I was suffocating, मेरा क्या हो रहा था, दम घुट रहा था। I tried to yell but no sound, sound came out. मैंने चिल्लाने की कोशिश की पर मेरे गले से कोई आवाज़ नहीं निकली। Then my eyes and nose came out of the water. और फिर जो मेरी आँखें और नाक थी वो पानी से बाहर आ गई। तो बच्चों आगे क्या हुआ अभी जानते हैं, मीनिंग्स देखते हैं पहले। सबसे पहला है स्प्रिंग मतलब उछाल, इमेजिन्ड यानी कि कल्पना की, बॉब मतलब ऊपर उठना, स्लोली यानी कि धीरे धीरे, टिंज यानी रंगत, पैनिकी मतलब घबराया हुआ, ग्रैब यानी कि पकड़ना, क्लच्ड यानी पकड़ा, और सफोकेटिंग, सफोकेटिंग मतलब दम घोटू या फिर दम घुटना। बट नॉट माय माउथ, अब मेरी आँखें और नाक तो बाहर आ गई पर मेरा मुँह बाहर नहीं आया पानी से। I fled at the surface of the water, मैंने पानी की सतह पर हाथ पैर मारे। स्वॉलोड एंड चोक्ड, मैंने उस पानी को निगला और मैं चोक होने लगा, मतलब मेरी सांस रुकने लगी। I tried to bring my legs up, मैंने फिर कोशिश की अपने पैरों को ऊपर उठाने की। But they hung as dead weights, पर वो लटके रहे डेड वेट्स की तरह, कुल भार की तरह। पैरालाइज्ड एंड रिजिड, और मेरे पैर कैसे थे, बिल्कुल शक्तिहीन थे और कठोर थे। A great force was pulling me under, एक बहुत बड़ी शक्ति मुझे पानी के अंदर खींच रही थी। आई स्क्रीम्ड, मैं फिर चीखा। But only the water heard me, पर केवल पानी ने मेरी वो चीख सुनी। I had started on the long journey back to the bottom of the pool, और फिर से मेरी एक लंबी यात्रा शुरू हो गई उस, अ, पूल के बॉटम पे जाने की, यानी कि मैं वापस से तल में नीचे जाने लगा। I struck at the water as I went down, और मैं क्या करने लगा बच्चों, मैं मारने लगा उस पानी को जब मैं नीचे वापस से डूबने लगा था तब। तो बच्चों यहाँ पे क्या-क्या शब्द हैं देखिए। सबसे पहला है फ्लेड, मतलब हाथ पैर मारे। स्वॉलोड यानी कि निगल लिया। चोक्ड यानी कि सांस रुकी। डेड वेट्स मतलब कुल भार या, कुल भार या फिर अचल भार। पैरालाइज्ड यानी कि शक्तिहीन। रिजिड मतलब कठोर। स्क्रीम्ड मतलब चीखा और स्ट्रक मतलब मारा।
Expanding my strength as one in a nightmare fights an irresistible force. और बच्चों, मैं जब नीचे जा रहा था तब मैं क्या कर रहा था? उस पानी पे मार रहा था। और क्या कर रहा था मैं? उपभोग कर रहा था अपनी सारी ताकत का, जैसा कि एक व्यक्ति करता है अपने बुरे सपने के दौरान जब वो लड़ता है एक इररेजिस्टेबल, जो रुक ना सके ऐसी ताकत से। I had lost all my breath. मेरी जो सारी सांस थी वो भी जा रही थी। My lungs ached. मेरे जो फेफड़े थे उनमें दर्द हो रहा था। My heart head throbbed. और जो मेरा सर था उसमें भी दर्द हो रहा था। I was getting dizzy. मुझे चक्कर आ रहे थे। But I remembered the strategy. पर मुझे मेरी वो स्ट्रैटेजी, रणनीति याद थी। I would, ये क्या है बच्चों? I I would spring from the bottom of the pool and come like a cork to the surface. अब अभी भी मुझे अपनी वो रणनीति याद थी, और वो रणनीति क्या थी? मैं फिर से उछल के एक कॉर्क की तरह पानी से बाहर आऊँगा। I would lie flat on the water. और वही रणनीति की थी कि मैं वापस से सपाट लेट जाऊंगा पानी की सतह पर। Strike out with my arms. और मैं जल्दी से चलना शुरू कर दूंगा अपने हाथों की मदद से। And thrash with my legs. और जोर से मारूंगा मैं पानी को अपने पैरों से। तो बच्चों यहाँ पे क्या-क्या शब्द हैं देखिए। सबसे पहला है एक्सपेंडिंग, मतलब उपभोग करना। फिर है नाइटमेयर, यानी कि बुरा सपना। इररेजिस्टेबल मतलब जो रुक न सके। एक्ड मतलब पीड़ा होना। थ्रॉब्ड मतलब दर्द होना या फिर धड़का। डिजी मतलब चक्कर आना। स्ट्रेटजी यानी कि रणनीति। स्ट्राइक आउट मतलब काट देना या फिर जल्दी से चलना। थ्रैश मतलब जोर से मारना। Then I would get to the edge of the pool and be safe. अभी भी मेरी रणनीति यही थी बच्चों कि मैं वापस इससे इस प्रकार से पूल के किनारे पे आऊँगा और मैं सुरक्षित हो जाऊँगा। I went down, down endlessly. और अभी भी मैं नीचे जा रहा था, नीचे जा रहा था एंडलेसली, जो कैसा था? अंतहीन था। I opened my eyes. मैंने फिर से अपनी आंखें खोली। Nothing but water with a yellow glow. मेरे को कुछ नहीं दिखाई दिया सिवाय पानी के, जिसकी कैसी थी? एक पीली सी चमक थी। Dark water that one could not see through. एक ऐसा अंधकारमय पानी जिसके पार कोई व्यक्ति नहीं देख सकता था। तो बच्चों एंडलेसली ये जो हमने शब्द पढ़ा है इसका मतलब है अंतहीन। तो बच्चों अच्छी लग रही है ना कहानी? अब ये लेखक किस प्रकार से पानी से बाहर आएगा जानेंगे हम अगले वीडियो में। बने रहिएगा मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा 11 में भूगोल विषय में भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत इकाई से भूगोल की परिभाषा भाग दो व कक्षा 12 में इंग्लिश विषय में डीप वाटर। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा 11 में अर्थशास्त्र विषय में उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण एक समीक्षा भाग तीन, गृह विज्ञान विषय में मानव परिस्थितिकी और परिवार विज्ञान व कक्षा 12 में लेखाशास्त्र विषय में साझेदारी का सामान्य परिचय भाग चार।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.